Like and subscribe to my channel and press the bell icon to get my all videos. Thank you.
अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इस वीडियो में आज हम future continuous tense के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम जानते हैं कि किन पॉइंट्स को हमने देखना है। सबसे पहले है definition, फिर helping verb, structure of the tense, positive में, negative में, इंटेरोगेटिव में। इंटेरोगेटिव को लेकर आप कंफ्यूज ना हो, इंटेरोगेटिव का मतलब क्वेश्चन tenses हैं। उसके बाद हम examples देखेंगे। कोई भी टेंस है वो एग्जाम्पल की हेल्प से इजीली आपको समझ आ जाएगा। So definition, helping verb, structure and examples. Start करते हैं definition. Future continuous tense, आप इसके नाम से ही देख सकते हैं, future मुस्तकबिल, कंटिन्यूअस ऐसा काम जो जारी हो, ऐसा जुमला जिसमें मुस्तकबिल के बारे में, मुस्तकबिल में होने वाला कोई काम जो कि जारी हो, रुका ना हो, कि वो स्टार्ट हो चुका हो बट ख़त्म ना हुआ हो, जारी हो। हमने प्रेजेंट में पढ़ा, इसी तरह future में है। The tense expresses actions at a particular moment in the future. The action will have started at the moment but it will not have finished at that moment. कि काम शुरू हो गया हो लेकिन ख़त्म ना हुआ हो, मुस्तकबिल में काम कोई एक्शन सर अंजाम हो रहा हो, वो जारी हो बट वो ख़त्म ना हुआ हो, ऐसा टेंस। सिंपल वर्ड्स में हम कह सकते हैं future continuous tense refer to an unfinished action or event that will be in progress at a time later than now. आप इसमें पढ़ें, इसको समझें कि ऐसा जुमला है जो अनफर्निश्ड एक्शन को जाहिर करता है और ऐसे इवेंट को जो कि प्रोग्रेस में हो बट उस वक्त वो ख़त्म ना हो। जैसे कि कोई ऐसा जुमला हमारे future में हम कोई काम कर रहे हों मगर वो काम ख़त्म ना हो। एग्जाम्पल देखते हैं फार्मूला जुमला बनाने के लिए। positive tense में हम क्या यूज़ करते हैं, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब आएगा, उसके बाद बी यूज़ होगा, फिर आप वर्ब के साथ I N G use करेंगे और ये प्रेजेंट पार्टिसिपल में होनी चाहिए। प्रेजेंट वर्ब होगा और साथ में I N G का इजाफा होगा। साथ में उसके बाद ऑब्जेक्ट है तो ऑब्जेक्ट यूज़ कर सकते हैं और अगर ऑब्जेक्ट नहीं है तो नहीं। जैसे कि सब्जेक्ट है आई, I will be Eating food, I will be eating food, मैं खाना खा रहा हूँगा। अब examples चेक करते हैं। मैं खाना खा रहा हूँगा, I will be eating food. I के साथ विल लगा, ईटिंग लगा और बी ज़रूर यूज़ हुआ। future continuous tense में विल के साथ बी लाजमी यूज़ होगा, ये कंपल्सरी है। हम खेल रहे होंगे, we will be playing. तुम रो रहे होगे, you will be weeping. Amna सो रही होगी, Amna will be sleeping. अब आप गौर से देख सकते हैं कि विल का यूज़ लाजमी है, उसके साथ बी यूज़ होगा। I will be, you will be, they will be, he will be, she will be. इसकी समझ आ गई। अब negative टेंस बहुत आसान है, आप इसको गौर से देख लें। I will not के साथ जस्ट एक वर्ड आपने यूज करना है, not, will के साथ नॉट, और उसके बाद बी आएगा। कुछ लोग पहले बी फिर नॉट कर देते हैं, वो गलत होता है। तो देख लेते हैं, मैं सो नहीं रहा हूँगा, I will not be sleeping. मैं हंस नहीं रहा हूँगा, I will not be laughing. वो हंस नहीं रहा होगा, he will not be laughing. वो सो नहीं रही होगी, she will not be sleeping. हम खेल नहीं रहे होंगे, we will not be playing. इतनी तो आपको समझ आ गई होगी कि जस्ट आपने सब्जेक्ट के साथ will use होगा और not add कर देना है। इसी तरह से क्वेश्चन टेंस, क्वेश्चन टेंस को हम इंटेरोगेटिव टेंस भी कहते हैं, कुछ लोग इंट्रोगेटिव भी कहते हैं। तो इसको भी एज it is simple है। आपने क्या करना है, विल को सबसे आगे लगा देना है और फिर सब्जेक्ट यूज करना है और फिर be sleeping I N G के साथ, वर्ब के साथ I N G. क्या मैं सो रहा हूँगा, will I be sleeping. क्या तुम खेल रहे होगे, will you be playing. क्या हम खा रहे होंगे, will we be eating. इतना आसान है कि जस्ट आपने विल को फर्स्ट में यूज कर देना है। कितने आसान टेंस है future tense. इसी तरह से आप एक दफ़ा दोबारा देख लेते हैं। Future tense is a verb tense, ये किसी काम करने का टेंस है। Something will happen in future, जो कि future में कुछ हो उसके बारे में। helping verbs शैल बी और will be use होते हैं। ज़्यादातर अब हम विल को ही यूज़ करते हैं हर टेंस, हर चीज़ के लिए, I, we, he, she, it के लिए हम will he use करते हैं। पहले होता था कि आई के साथ शैल बी और वी के साथ शैल बी लगता था, बट अब प्रेजेंट टेंस जो कि अभी future में आ रहे हैं और जो हम कर रहे हैं उसके साथ हम I will be he use करते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.